दोस्तो नाम से केवल इंसान का पहचान ही नहीं होता बलकि उसकी प्रस्नाल्टी से जुड़ी हुई कई बाते हमें जोती सास्त के द्वारा पता चलती है दोस्तो किसी भी ब्यक्ति का नाम का पहला अक्षर उसके सोभाव और उस ब्यक्ति के प्रस्नाल्टी को जाहिर करता है दोस्तो हर बात में तोल मूल करने वाली एन अच्छर नाम की लड़कियों के बारे में बताने जा रहे हैं तो दोस्तो आईए हम जानते हैं एन नाम वाली लड़कियों के सोभाव और उसकी प्रसनालटी से जुड़ी हुई कुछ बाते दोस्तो बात हम करें इनकी साजिक रचना और प्रसनालटी की तो ये बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट होती है दोस्तो इस अक्षर की लड़किया बेहद ही बिंदास होती है एन नाम की अक्षर की लड़कियों को किसी से कोई लेना देना नहीं होता है और वह अपनी ही दुनिया में बेहद ही खुसराती है दोस्तो इन्हें दिखावे पर बहुत ही ज़्यादा यकीन होता है यह कब क्या करेंगी इन्हें खुद भी पता नहीं होता है दोस्तो यह नाम की लड़किया किसी भी चीज को पाने की कामना रखती हैं और ओभी बिना मेहनत के दोस्तो जादा मुफट होने के बाद यह लड़किया स्वार्थी भी होती है दोस्तो आप इन्हें घवंडी या ऐसान प्रामोस भी कह सकते हैं दोस्तो यह नम की लड़किया ज्यादा तरसांत ही रहती हैं लेकिन कोई इनकी बुराई कर दे तो दोस्तो हजम नहीं होती यह बहुत जल्द ही लड़ाई छगड़े पर उतराती हैं दोस्तो यह प्यार के मामले में भी समझ लिजे कि हिसाब किताब के तरह होता है यह उनसे ही अफना रिष्टा जोड़ती हैं जिनसे इनको उनसे फायदा हो दोस्तो एन्नाम की लड़किया कभी कभार प्यार में फलट भी कर लेती हैं और दोस्तों प्यार में इन्हें बाफादारी करना बेहद ही अच्छी तरह से आता है यह बात से बेहद ही रुमेंटिक और संबेदन सील होती है एन नाम की लड़कियों कोई जल्दी कोई पसंद नहीं आता और वो भी नाही इतनी असानी से अपने इच्छा के मुताबिक अपने पार्टनर को पसंद करती है यदि उनके पसंद का कोई भी चीज ना मिले उनके द्वारा तो वो छोड़ने में उन्हें कोई भी देरी नहीं लगाते दोस्तों यह नाम की लड़कियों सोभाव से रिसर्च किसिम की होती है यह बेहद ही इंटेलिजेंट होती है यह कलपना, सील और बहुमुखी किसिम की लड़किया होती है दोस्तों यह लड़किया संपौन होने के साथ साथ महत्वा कांची भी होती है महत्वा कांची का आर्थिया है दोस्तों की वह मतलवी भी होती है लेकिन दोस्तों इन्हें खुद को कैसे बेहतर बनाना है इन्हें अच्छी तरह से पता होता है और दोस्तों यह नाम की लड़किया से जो भी जुड़े रहते हैं उन्हें यह हमेशा परफेक्ट बनाना चाहती है तो दूस्तो यह मेरा बताया हुआ जनकारी आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब वेडियो को लाइक और सेर करना बिलकुल ना भूले नमस्कार मित्रो धन्यबाद